तो नमस्कार दोस्तों, Raja Babu Naisarai YouTube channel की audio cassette की पुरानी भूली बिसरी यादों में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत welcome है। दोस्तों ये हमारी 1990 की टॉप 10 फिल्मों की सीरीज चल रही है, जिसमें हम आपको दिखा रहे हैं कि 1990 में आई वो 10 फिल्में कौन सी थी जिनकी audio cassette सबसे ज़्यादा बिकी थी। जैसा कि आप जानते हैं कि इससे पहले ऑलरेडी हमने तीन वीडियो और अपलोड कर दी हैं। नंबर एक पर थी aashiqui film, नंबर दो पर थी दोस्तों सनम बेवफा फिल्म और नंबर तीन पर थी दोस्तों पत्थर के फूल। और आज हम बात करने वाले हैं नंबर चार फिल्म की, जो कि सबसे ज़्यादा audio cassette 1990 के दशक में बिकी थी। वो थी दोस्तों aamir khan साहब की dil film. जैसा कि आप audio cassette देख सकते हैं, ये दोस्तों टी सीरीज कंपनी पर आई थी। आज हम इसके बारे में जानकारी लेंगे, इस फिल्म के कुछ अननोन फैक्ट मतलब अंदर की बातें भी बताएंगे, जिससे आपकी purani yaadein ताज़ा हो जाएंगी और audio cassette की पूरी जानकारी देंगे। तो वीडियो एंड तक देखना, बिल्कुल भी मिस मत कर देना। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक करना और ऐसी वीडियो यदि आपको मोबाइल में प्रतिदिन चाहिए, जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि 1990 का जो दशक था वो दोस्तों म्यूजिक से भरा हुआ था। audio cassette का एक छत्र राज था, जहां पर भी आप जाओगे आपको audio cassette और कैसेट प्लेयर हर घर में देखने को मिलता था। और दोस्तों dil film की audio cassette कहीं ना कहीं आपने भी म्यूजिक सेंटर से खरीदी होगी और दोस्तों अपने घर कर लाए होंगे। कहीं ना कहीं आपने na jaane kahan dil kho gaya ये गाना ज़रूर सुना होगा और इस कैसेट से कहीं ना कहीं आपकी purani yaadein ज़रूर ही जुड़ी होंगी। तो चलिए हम इस कैसेट की जानकारी ले लेते हैं। दोस्तों सन 1990 में आई ये चौथी फिल्म थी जो कि इसकी audio cassette सबसे ज़्यादा बिकी थी। लगभग इसकी 20 लाख audio cassette बिकी थी जो कि टी सीरीज़ के बैनर तले आई थी। और दोस्तों ये कैसेट आप देख सकते हैं, dil film की audio cassette, मेरे पास दो कैसेट ऑलरेडी आप देख रहे होंगे। और दोस्तों ये डबल में कैसेट है, किसी के साथ में है, सिंगल में मेरे पास अभी कोई कैसेट उपलब्ध नहीं थी, इसलिए मैंने आपको डबल कैसेट में दिखाई है। सबसे पहले आप ये कैसेट देख सकते हैं जिसमें dil film की audio cassette है और ये डबल में है और ये मास्टर कैसेट है, टी सीरीज़ की audio cassette है जो कि उस ज़माने में ऐसी आती थी। चलिए इसका आपको कवर दिखाता हूँ। यदि हम कवर की बात करें तो यहाँ पर अनुराधा पौडवाल जी का फोटो पड़ा हुआ है और इसमें गाने लिखे हुए हैं जैसे खम्बे जैसी खड़ी है, हम प्यार करने वाले, डम डमाडम, na jaane kahan dil kho gaya, ओ प्रिया प्रिया। इस प्रकार इसमें पांच गाने लिखे हुए हैं। बाकी फिल्म में और भी गाने थे जैसा कि आप जानते हैं। इसके अलावा हमारे पास एक कैसेट और है जो कि अजूबा के साथ में ऑलरेडी मेरे कैसेट प्लेयर में लग रही है, आप देख सकते हैं। इसमें भी वही पांच गाने लिखे हुए हैं जो कि उस कैसेट में भी लिखे हुए हैं। तो इस कैसेट से कहीं ना कहीं हमारी यादें ज़रूर जुड़ी हुई हैं, तो आज हम उन्हीं यादों को ताज़ा करेंगे। दोस्तों कहीं ना कहीं इस फिल्म का आपको कोई गाना बहुत पसंद आया होगा, कौन सा गाना पसंद आया है वो कमेंट सेक्शन में बताना।
और इस audio cassette से और इस फिल्म से आपकी कौन सी यादें जुड़ी हुई हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना दोस्तों, मुझे बहुत अच्छा लगेगा पुरानी यादें आपकी सुनकर। तो चलिए हम इस फिल्म के कुछ अननोन फैक्ट जान लेते हैं कि ये फिल्म कैसी थी, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कैसा था और इसकी अंदर की अनसुनी बातें भी जान लेते हैं। दोस्तों इस फिल्म में हमको aamir khan, madhuri dixit, अनुपम खेर, पद्मा रानी, शहीद जाफरी, समामी, आदि ईरानी, देवान वर्मा, सत्येंद्र कपूर, राजेश पुरी, किशोर भानुशाली एंड दिनेश हिंगो देखने को मिले थे। इसके डायरेक्टर इंद्र कुमार जी थे, प्रोड्यूसर इंद्र कुमार एंड अशोक टकारिया जी थे। इसकी स्टोरी दोस्तों राजीव कौल एंड प्रफुल्ल प्रकाश ने लिखी थी। डायलॉग्स कमलेश पांडे के थे, म्यूजिक इसमें आनंद मिलिंद का था, लिरिक इसमें समीर के थे। फैक्ट नंबर वन, ये फिल्म इंद्र कुमार की डायरेक्शन डेब्यू फिल्म थी। फैक्ट नंबर दो, इस फिल्म का रीमेक बाद में तेलुगु, कन्नड़ा और उड़िया में भी बनाया गया था। तेलुगु रीमेक का टाइटल ठोली मुद्दू था, उड़िया रीमेक का टाइटल अग्नि परीक्षा था और कन्नड़ा रीमेक टाइटल का शिवरंजनी था। फैक्ट नंबर तीन, ये फिल्म aamir khan और माधुरी दीक्षित की पहली फिल्म थी। उसके बाद दोनों दीवाना मुझसा नहीं में नजर आए और उसी साल जुलाई में ये फिल्म रिलीज हुई थी। फैक्ट नंबर चार, ये फिल्म माधुरी दीक्षित की डायरेक्टर इंद्र कुमार के साथ पहली फिल्म थी। उसके बाद माधुरी दीक्षित ने इंद्र कुमार की बेटा राजा और टोटल धमाल फिल्म में भी काम किया था। फैक्ट नंबर पाँच, ये फिल्म aamir khan की डायरेक्टर इंद्र कुमार के साथ भी पहली फिल्म थी। इसके बाद aamir khan ने इंद्र कुमार की इश्क और मन में भी काम किया था। फैक्ट नंबर छः, इस फिल्म का एक गाना था दम दमादम, जो कि फिल्म के रिलीज होने के बाद इस फिल्म में ऐड किया गया था। इंद्र कुमार को ये गाना काफ़ी पसंद आया था, लेकिन जब उनके पास इस गाने को शूट करने के पैसे नहीं थे, जब dil film को अच्छा रिस्पॉन्स मिलने लगा तब उन्होंने इस फिल्म को गाने को शूट करके बाद में फिल्म में रखा गया था। फैक्ट नंबर सात, माधुरी दीक्षित और aamir khan की दूसरी फिल्म दीवाना मुझसा नहीं अगस्त उन्नीस सौ नवासी में ही तैयार हो गई थी, लेकिन जब फिल्म की कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिला था तब dil film बॉक्स ऑफिस में अच्छा कलेक्शन करने लगी थी। तब इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूटर मिला और दीवाना मुझसा नहीं जुलाई में dil film के एक महीने बाद रिलीज हुई थी। फैक्ट नंबर आठ, इस फिल्म में अलका याग्निक ने दूसरी म्यूजिक कंपनी के लिए दो गाने गाए थे, लेकिन बाद में इस फिल्म के music right T series cassette पर चले गए थे, जैसा कि आप कैसेट देख सकते हैं। उन्होंने अलका याग्निक के गाए हुए गानों को हटाकर वो दो गाने अनुराधा पौडवाल जी से गवाए। बाद में ये बात जब अलका याग्निक को पता चली तो वो बहुत नाराज़ हुई और उन्होंने कुछ सालों तक टी सीरीज के लिए कोई भी गाना नहीं गाया था। तो I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और dil film की audio cassette देखकर आपकी पुरानी यादें जरूर ही ताज़ा हो गई होंगी। इसी प्रकार के प्रतिदिन वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर दबा सकते हैं। चलिए मिलते हैं आप किसी ऐसे ही अगले वीडियो में, जब तक के लिए आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और audio cassette की पुरानी भूली बिसरी यादें ताज़ा करते रहिए। बहुत बहुत thank you आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।
मुझे नींद न आए।